दोस्तों project 75 आई सबमरीन को लेके जहां पे कुछ महीनों तक ऐसा खबर रहा कि शायद ये प्रोजेक्ट कभी पूरा ना हो सके और गवर्नमेंट की तरफ से इस टेंडर को रद्द कर दिया जाए और बदले में कोई नया टेंडर शुरू किया जाए या फिर अपने डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीनों के डेवलपमेंट के काम को आगे बढ़ाया जाए ताकि इंडियन नेवी के आवश्यकताओं को पूरा किया जा सके। तो वहीं पे अब अचानक से प्रोजेक्ट 75 आई सबमरीनों के प्रोजेक्ट में भयंकर और बड़े डेवलपमेंट हुआ है। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि जो कंपनी एक बार प्रोजेक्ट से बाहर निकल गया, उनमें से कंपनी फिर से वापस आने के लिए तैयारी कर रहा है और बड़े संकेत के तहत अब Spain और Germany के तरफ से भारत के सामने अपने अपने सबमरीनों का फिर से एक बार Offer रखा गया। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को Spain और Germany की तरफ से प्रोजेक्ट 75 आई को लेकर क्या तैयारी किया जा रहा है उसके बारे में बताऊंगा और दोनों देशों की तरफ से भारत को इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत जिन सबमरीनों का Offer किया जा रहा है उन सबमरीनों में क्या खासियत है और कितना ताकत है उसके बारे में बताऊंगा। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, Spain के जो एम्बेसडर भारत में तैनात है मतलब जोस मारिया रिडाओ डोमिंगोस के तरफ से हाल ही में मीडिया को ये जानकारी दिया गया है कि Spain के state own ship building company मतलब Navantia भारत के प्रोजेक्ट 75 आई के अंतर्गत भारत को छह नेक्स्ट जनरेशन के डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीनों को सप्लाई करने के लिए तैयार है और प्रोजेक्ट 75 आई के अंतर्गत Navantia ग्रुप के तरफ से भारत को अपने S80 plus class के सबमरीनों का Offer किया गया है। उनका ये भी कहना था कि इस प्रोजेक्ट में अब तक भारत को जितने भी सबमरीनों का Offer हुआ है उनमें Navantia के तरफ से Offer किया गया S80 plus class के सबमरीन ही एकमात्र ऐसा सबमरीन है जो 3000 टन का भी है और एआईपी सिस्टमों से लैस भी है। और दोस्तों, ऐसे वैसे एआईपी सिस्टम नहीं बल्कि ये सबमरीन ऑलरेडी प्रूवन एआईपी सिस्टमों से लैस है, जो कि हाल ही में ही इंडियन नेवी की तरफ से प्रोजेक्ट में जोड़ा गया एक ऐसा शर्त था जिसके कारण कई सारे कंपनी इस प्रोजेक्ट से एक तरीके से बाहर हो गया था। दोस्तों, उनके तरफ से ये भी बताया गया है कि ये जो Navantia ग्रुप की तरफ से S80 plus class के सबमरीनों का Offer भारत को किया गया है, ये सबमरीन केवल मात्र भारत के आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए सक्षम नहीं बल्कि उससे भी बढ़ के है। हालांकि उनका ये भी कहना है कि इस कंपटीशन में इंडिया को जो भी सबमरीनों का Offer अब तक हो चुका है उनमें सबसे आगे Navantia ग्रुप के ही ये सबमरीन है। पर दोस्तों, अगर उनके बयान से हटके हम कुछ अन्य चीजों को देखें तो हमें पता चलेगा कि इस प्रोजेक्ट में जो आखिरी में एंट्री लिया था मतलब साउथ कोरिया के Daewoo shipyard and marine engineering के तरफ से जिस सबमरीन का Offer किया गया था जिसे D S M E three thousand submarine कहा जाता है, जो बेसिकली साउथ कोरिया के के एस एस थ्री सबमरीनों के ही एक एक्सपोर्ट वर्जन है, वो भी 3000 टन का सबमरीन है और इंडियन नेवी लगभग इतने ही वजन के सबमरीन को अपने बेड़े में प्रोजेक्ट 75 आई के अंतर्गत शामिल करना चाहता है। हालांकि दोस्तों, साउथ कोरिया की तरफ से Offer किया गया सबमरीन खाली इतना ही आवश्यकताओं को पूरा करने में सक्षम नहीं है, बल्कि दूसरी तरफ बताया यह भी जा रहा है कि इन सबमरीनों में भी एक एआईपी सिस्टमों को लगाया गया है और इस सबमरीन के एआईपी सिस्टमों को भी प्रूवन सबमरीन के एआईपी सिस्टम कहा जा रहा है, क्योंकि ऑलरेडी के एस एस थ्री सबमरीनों में इन सिस्टमों को लगा के साउथ कोरियन नेवी में सबमरीनों को ऑपरेशनल किया गया है। हालांकि दोस्तों, खबर इतना ही नहीं है बल्कि खबर इससे आगे है। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि प्रोजेक्ट 75 आई से जो Germany अपने आप को बाहर निकाल लिया था, मतलब जर्मन कंपनी टी के एम एस जिसे कि टिसेनक्रुप मरीन सिस्टम भी कहा जाता है, वो कुछ शर्तों को ना पूरा करने के कारण अपने आप को बाहर किया था। उसके तरफ़ से फिर से एक बार प्रोजेक्ट 75 आई के लिए अपने आप को तैयार किया जा रहा है और बताया जा रहा है कि इस तैयारी के अंतर्गत Germany के द्वारा जल्द ही भारत के सामने अपना type 212 CD plus सबमरीनों का Offer रखा जा सकता है। हालाँकि ये ढाई हज़ार टन का सबमरीन है, लेकिन बताया जा रहा है कि Germany इसमें वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टमों को भी लगाने के लिए तैयार है, जिससे कि सबमरीनों के वज़न लगभग लगभग S80 Plus या फिर D S M three thousand सबमरीनों के बराबर का हो जाएगा मतलब करीब करीब तीन हज़ार टन का हो जाएगा। अब दोस्तों चलिए थोड़ा जानते हैं कि ये जो S80 Plus सबमरीनों का Offer किया गया, असल में ये किस तरीके का सबमरीन है और कितना कैपेबल है। दोस्तों ये S80 Plus class के सबमरीनों को अगर देखा जाए तो इसे आप चार सबमरीनों के डिज़ाइन के कॉम्बिनेशन कह सकते हैं। बेसिकली इस सबमरीन के ऊपर काम Spain के कंपनी की तरफ़ से 1990 के दशक में ही शुरू किया गया था और बताया जाता है कि 1990 में ही इसका डिज़ाइन का काम हुआ। हालाँकि साल 2003 में ही Spain की तरफ़ से इसे लेके इनिशियल प्रोडक्शन को लेके अनुमति मिला, जबकि साल 2010 में इसके redesign और रीबिल्डिंग के काम को अंजाम दिया गया। हालाँकि इसके प्रोडक्शन हाल ही में ही शुरू हुआ है और अब तक केवल मात्र एक ही सबमरीन के प्रोडक्शन करना संभव हो पाया। और दोस्तों, इस वजह से ही पहले इन सबमरीनों को S80 class submarine कहा जाता था, जबकि अब बदल के इसका नाम S80 Plus किया गया है, क्योंकि इसमें कई तरीके के फिर से बदलाव किया गया है। दोस्तों, सबमरीनों को अगर देखा जाए तो इसके डिज़ाइन बेसिकली स्कॉर्पियन क्लास सबमरीनों के बेस पे ही है। दोस्तों, प्लान के मुताबिक Spanish Navy के लिए टोटल ऐसे चार सबमरीनों का निर्माण किया जा रहा है, जिनमें पहला है S-81 जबकि आखिरी है S-84। इनमें से एक सबमरीन सात मई 2021 को लॉन्च हो चुका है और बताया जा रहा है कि ये अंडर सी ट्रायल है और इसे साल 2023 में कमीशन कर लिया जाएगा। हालाँकि बाकी के तीन सबमरीन साल 2024, साल 2026 और साल 2028 में कमीशन किया जाएगा। दोस्तों इन सबमरीनों को अगर देखा जाए तो इसका वज़न करीबन 3200 टन है। हालाँकि सबमर्ज कंडीशन में मतलब पानी के नीचे जाने के बाद इसका वज़न करीबन 3426 टन के आसपास हो जाता है। सबमरीन के आकार को अगर देखा जाए तो इसका लंबाई करीबन 81.05 मीटर मतलब 265 फीट 11 इंच के आसपास है, जबकि इसका चौड़ाई 11.68 मीटर मतलब 38 फीट 4 इंच के आसपास है। इसका ड्रॉट 7.3 मीटर मतलब 23 फीट 11 इंच के आसपास है और इसमें एक propulsion सिस्टम के रूप में एक शाफ्ट वाला एआईपी सिस्टम का इस्तेमाल किया गया है और इसमें तीन बायो इथेनॉल इंजन भी है, जिनमें से हर एक इंजन का क्षमता करीबन 1200 किलोवाट के आसपास है और इसमें एक इलेक्ट्रिक मोटर का भी इस्तेमाल किया गया है जिसका क्षमता 3500 किलोवाट और जो एआईपी फ्यूल सेल यूनिट है उसका क्षमता करीबन 300 किलोवाट के आसपास है। हालाँकि दोस्तों इन सभी चीज़ों के सहारे ये जो सबमरीन है ये पानी के ऊपर करीबन 12 नॉट मतलब 22 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से तैर सकता है, जबकि पानी के नीचे इसका रफ्तार करीबन 19 नॉट्स मतलब 35 किलोमीटर पर आवर है। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि इसका रेंज करीबन 8000 किलोमीटर तक होगा, जबकि ये पानी के नीचे करीब करीब एक हफ़्ता तक रह सकेगा और इसकी ऑपरेशनल ड्यूरेबिलिटी करीबन 30 से 55 डेज़ तक है। रिपोर्ट में यह भी बताया जा रहा है कि सबमरीन करीबन 460 मीटर के गहराई मतलब 1510 फीट के गहराई तक जा सकता है और इसके जो ट्रूप्स कैपेबिलिटी है वो करीबन 32 ट्रूप्स का है और एडिशनली आठ ट्रूप्स को और भी एकोमोडेट कर सकते हैं जो बेसिकली मरीन्स या फिर स्पेशल ऑपरेशन को अंजाम देने वाले अधिकारी होंगे। हथियार के रूप में बताया जा रहा है कि सबमरीन में छह टॉर्पेडो ट्यूब का इस्तेमाल किया गया है जो 355 मिलीमीटर के है। इसके द्वारा submarine either D M two A four torpedo या फिर हार्पून मिसाइलों को दाग सकता है। हालाँकि इसके अलावा बताया यह भी जाता है कि यह submarine UGM one zero nine Tomahawk मिसाइलों को भी दागने का क्षमता रखता है। तो Spain से अगर अलग होकर हम देखें तो Germany की तरफ़ से भारत को जो सबमरीन का Offer का बात कहा गया है मतलब type 212 CD plus submarine, इसका भी खासियत काफ़ी अलग है। दोस्तों type 212 CD plus सबमरीनों को अगर देखा जाए तो ये बेसिकली Germany के type 212 ए सबमरीनों के बेस पे निर्माण किया गया है, लेकिन इसमें कई तरीके के मॉडिफिकेशन किया गया है। इवन बताया जाता है कि ये ओरिजिनल 212 सबमरीनों के मुकाबले में आकार में बड़ा और वज़न में भारी भी है। फ़िलहाल रिपोर्ट के मुताबिक ऐसे टोटल छह सबमरीनों का ऑर्डर टिसेनक्रुप मरीन सिस्टमों के पास है, जिनमें दो सबमरीन डच मरीन के लिए बनाया जा रहा है, जबकि चार सबमरीन रॉयल नॉर्वे नेवी के लिए बनाया जा रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक ये जो सबमरीन है, इसका वज़न करीब करीब 2500 टन के आसपास है। हालाँकि इसका लंबाई को लेकर बताया जा रहा है कि करीबन ये 73 मीटर लंबा मतलब 239 फीट 6 इंच के आसपास लंबा होगा। सबमरीन के चौड़ाई करीबन 10 मीटर बताया जा रहा है मतलब 32 फीट 10 इंच और इसके ड्रॉट करीबन 7 मीटर मतलब 23 फीट के आसपास बताया जा रहा है। ये सबमरीन भी एआईपी मतलब एयर इंडिपेंडेंट propulsion सिस्टमों से लैस होगा और इसमें दो एमटीयू डीजल इंजन भी होगा। फ़िलहाल सबमरीनों के बारे में ज़्यादा कुछ जानकारी अवेलेबल नहीं है, लेकिन बताया जा रहा है कि ये सबमरीन अधिकतम 20 नॉट्स मतलब 37 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से ट्रैवल कर सकेगा। सबमरीन को ऑपरेट करने के लिए कितने क्रू मेंबर का आवश्यकता होगा, इसके बारे में भी कोई जानकारी नहीं है, पर इसमें कुछ इस्तेमाल होने वाले सेंसर्स के बारे में जानकारी दिया गया है, जिनमें बताया जा रहा है कि ऑप्टिकल सेंसर के रूप में O S M one और 300 ऑप्टिकल सिस्टमों का इस्तेमाल टिसेनक्रुप मरीन सिस्टम की तरफ़ से किया जा रहा है, जबकि इसके अलावा I three sixty degree O S panoramic surveillance system भी लगाया जाएगा। सोनार के रूप में इसमें S A nine five one zero S M K two mine awareness और नेविगेशन सिस्टम का इस्तेमाल किया जा रहा है, जबकि इसके अलावा E M two zero four zero M I और E A six forty echo sounding sea base navigation सिस्टमों का भी इस्तेमाल किया जा रहा है। हथियार के रूप में बताया जा रहा है कि इसमें चार पाँच सौ तैंतीस मिलीमीटर के टॉर्पेडो ट्यूब है, जिसके सहारे D M two four A torpedo या फिर I D A S medium range मिसाइलों को दागा जा सकता है। हालाँकि इसमें वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टमों को नहीं लगाया गया है, लेकिन Germany का कहना है कि आवश्यकता पड़ने पर इसमें लगाया जा सकता है। फ़िलहाल दोस्तों, Germany का Offer अब तक ऑफिशियल नहीं हुआ है, लेकिन सोर्सेज की तरफ़ से बताया जा रहा है कि जल्दी Germany की तरफ़ से Offer को आगे किया जा सकता है और इसका सिंपल मतलब ये है कि अब प्रोजेक्ट 75 आई में केवल मात्र DFO shipyard and marine engineering का ही एक Offer नहीं रहेगा, बल्कि इसमें Navantia ग्रुप और टीकेएमएस का भी Offer रहेगा। हालाँकि अब तक फ्रांस या रशिया की तरफ़ से इस प्रोजेक्ट में फिर से पार्टिसिपेट किया जाएगा कि नहीं, इसका जानकारी नहीं दिया गया है। लेकिन दोस्तों, अगर तीन कंपनी भी प्रोजेक्ट में होता है, तब भी प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाया जा सकता है और टेंडर प्रोसेस को आगे बढ़ाया जाना संभव है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।